रामगढ़ के गांव चौमा के राजकीय स्कूल में छात्रों के तिलक लगाने को लेकर विवाद हो गया। स्कूल में शुरू हुआ यह विवाद सड़क तक दो समुदायों में जा पहुंचा। स्कूल के बाहर विशेष समुदाय के छात्रों और अन्य लोगों द्वारा हिंदू समाज के छात्रों को पीटने के आरोप लगे। शुक्रवार को पूर्व भाजपा विधायक ज्ञानदेव आहूजा और उनके भतीजे जय आहूजा सहित कई हिंदूवादी कार्यकर्ताओं ने स्कूल पहुंचकर पूरी जानकारी ली और पीड़ित के घर भी पहुंचे। यहां उन्होंने विशेष समुदाय को राजनीतिक संरक्षण मिलने के आरोप लगाए। उन्होंने कहा कि हिंदुओं की धार्मिक भावनाओं के साथ खिलवाड़ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। पुलिस सख्त कार्यवाही करे, नहीं तो आंदोलन किया जाएगा। प्रिंसिपल ने बताया कि स्कूल में ग्यारहवीं का छात्र शुभम पुत्र मुकेश राजपूत स्कूल में तिलक लगाकर आता है। तिलक को लेकर उसका एक अन्य छात्र साहिल से विवाद हो गया। प्रिंसिपल ने बताया कि हमने उन्हें समझा दिया था, लेकिन दूसरे दिन स्कूल के अनेकों छात्र तिलक लगाकर स्कूल में आ गए। उसके बाद विशेष समुदाय के छात्रों के साथ कुछ विवाद हुआ, जिस पर साहिल के परिवारजन यूसुफ मेव स्कूल कैंपस में पहुंचे और मौजूद शुभम के साथ उन्होंने मारपीट की और भाग गए थे। मामले में तूल पकड़ा और स्कूल के बाहर दोनों पक्षों के लोग आमने सामने हो गए। इस मारपीट में युवराज पुत्र जय सिंह और बबली राजपूत को चोटें आई हैं। मामले की नजाकत को देखते हुए गांव में पुलिस बल तैनात कर दिया गया है। बताया जा रहा है कि पीड़ित पक्ष से परिवाद लेकर पुलिस ने मेडिकल जांच भी करवाई है। देर रात तक पुलिस ने यूसुफ खान, वारिस खान, अब्बास, गुल्लू और मुरली सहित छह लोगों के खिलाफ मारपीट का मामला दर्ज किया था। इस मामले में एस पी आनंद शर्मा का कहना है कि छात्रों का स्कूल में विवाद हुआ, उसके बाद एक पक्ष ने दूसरे पक्ष पर मारपीट के आरोप लगाते हुए मामला दर्ज कराया है। इस मामले में अनुसंधान किया जा रहा है। देखने की बात है, उस क्लास में अट्ठावन बच्चे हैं, जिसमें सत्तावन एक ही समुदाय के हैं। वहीं जो एक अन्य है उसके खिलाफ ही शिकायत दी गई है। मामले की जांच की जा रही है। गौरतलब है कि रामगढ़ विधानसभा से विधायक कांग्रेस की साफिया जुबेर खान है। वहीं पूर्व विधायक हिंदूवादी नेता ज्ञानदेव आहूजा भी रामगढ़ से आते हैं।
कोई बच्चा तिलक लगा के आना चाहे तो आए, और कोई टोपी वाला भी आए तो हमें उसमें कोई समस्या नहीं है, पर ये कोई ज्ञान दे के तिलक लगाओ मत लगाओ ये नहीं चलेगा।
ये ज्ञान हमने तो दिया नहीं है सर।
जिसने भी दिया है आप उनको कन्वे कर देना।
जैन साहब कहाँ है? जैन साहब
आप आप तो उनको कन्वे भाई साहब भाई साहब आप तो हमारी ओर से उनको ये कन्वे कर दीजिएगा। क्योंकि आप आप विद्यालय में सभी लोग टीचर हैं तो आपको हम अपनी बात कह के जा रहे हैं, आप उनको हमारी ओर से बता दीजिएगा कि इस प्रकार की चीजों से दूर रहें। बच्चे पढ़ने आते हैं उनको पढ़ाएं, अपना अपना सब काम करें और अपना अपनी अपनी जिंदगी जिए। बैठ जाएंगे भाई साहब। हाँ।
रामगढ़ थाना क्षेत्र में एक स्कूल है, उसमें ग्यारहवीं कक्षा में पढ़ने वाले दो छात्रों के बीच कहासुनी बोलचाल जैसे लड़कों की होती है वैसे हुई। उसके बाद वो अपने टीचर के पास गए और शिकायत की गई तो टीचर ने उनको समझाइश कर दी। बाद में गांव में भी उन्होंने इस बारे में चर्चा की तो गांव में लोगों ने इसको समझाइश कर दी, परंतु रात्रि में उन्होंने थाने पर आकर के एक एफ I R दर्ज कराई और जिसमें उसने ये आरोप लगाया कि जो जिस जो दूसरा स्टूडेंट है उसने उसको तिलक लगाने आने पर ताना किया और उस बारे में कुछ विरोध किया, जिसको लेकर के ये एफ I R दर्ज हुई। ऐसा उन्होंने एफ I R में लिखवाया है और जिसको कि अब जांच करके वेरीफाई किया जाएगा। हालांकि जो क्लास है उसमें कुल अट्ठावन स्टूडेंट हैं, जिसमें से सत्तावन मेजॉरिटी कम्युनिटी की और केवल एक ही स्टूडेंट माइनॉरिटी कम्युनिटी का है जिस पर ये एफ I R हुई है। तो इसलिए इस तथ्य को एक बार गहनता से वेरीफाई करना पड़ेगा।
हम्म, कितने लोगों से कोई मारपीट हुई, बाहर भी तनाव है, पुलिस फोर्स तैनात की है?
उस उन्होंने एक्चुअली जो बच्चा है वो और प्लस उसके कुछ परिजन, इस तरह से पाँच छह लोगों के खिलाफ एफ I R दर्ज कराई है। और ऐसा कोई तनाव का मैटर नहीं है, पर एहतियातन गांव में थोड़ा सा पुलिस बल तैनात किया गया था कि कहीं कोई छोटी सी बात पर कुछ बोलचाल किसी के बीच ना हो जाए।
हुई चौमा के स्कूल में बाहर के लोगों ने आकर के, मुसलमानों ने, मेवों ने आकर के और हिंदू समाज के उन बच्चों को पीटा जिन्होंने तिलक लगा रखा था और इस पर अनावश्यक विवाद पैदा किया। इस मामले में हम आज पीड़ितों के घर आए हैं और पूरे प्रशासन से हम संपर्क में हैं। हमने स्पष्ट प्रशासन को कहा है कि धार्मिक भावनाएं आहत करने के मामले में कठोर कार्रवाई करनी चाहिए प्रशासन को। यदि कठोर कार्रवाई नहीं की तो पूरा हिंदू समाज एकजुट होकर के इस विषय पर आंदोलन करेगा और आगे कोई भी अगर लॉ एंड ऑर्डर की परिस्थिति बिगड़ती है, कानून व्यवस्था की, तो इसकी पूरी जिम्मेदारी स्थानीय प्रशासन की होगी और स्थानीय राजनीतिक नेतृत्व के प्रश्रय पर इस तरीके की जो घटिया हरकतें हो रही है इस पर रोक लगाना बहुत आवश्यक है और हम लोग इसके विरुद्ध पूरी ताकत से लड़ाई लड़ेंगे।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम सचिन है।
क्या मामला हुआ है यहाँ?
मामला ये है, मेरे छोटे भाई को मारा गया है, दोनों को मुस्लिम समाज के लड़के हैं और मेरे भाई शुभम को पहले मारा गया स्कूल में घुस के, जो इस विद्यालय का विद्यार्थी था। फिर उसके बाद मेरे भाई को मारा गया जो इसके बीच बचाव के लिए प्रिंसिपल से शिकायत के लिए आया है। यूसुफ खान था, बाहर घेर के यहाँ आठ दस लड़के थे, उसके साथ यूसुफ खान जो भी रिपोर्ट दर्ज है वो लड़के थे और लाठियों से मारा है, दोनों हाथ फ्रैक्चर कर दिए मेरे भाई के। तो मुझे इंसाफ चाहिए।
कहाँ पे मारा गया है?
स्कूल के बाहर मारा गया,
तो आपने स्कूल
स्कूल के अंदर एक को मारा है, वो शुभम है।
तो आपने स्कूल प्रशासन से शिकायत नहीं की?
की थी प्रिंसिपल साहब से, कोई हमें वो फैसला नहीं मिला,
क्या कहा?
कुछ नहीं। बस उन्होंने कहा कि कार्रवाई की नहीं, उन्होंने एक दो थप्पड़ मारे हैं स्टूडेंट को, और बाकी उनके उस, उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई। जो यूसुफ था बाहर का, अंदर आके मारा है।
अभी क्या मांग है आपकी?
मांग ये है कि स्कूल जो प्रशासन है यूसुफ के खिलाफ कार्रवाई करे, रिपोर्ट दर्ज करवाए।
क्या नाम है आपका?
हाँ, ऐसे कल को और हमारी एफ I R पे पुलिस कार्रवाई करे।